ये जानते हैं किरन भारतवाज की इस रिपोर्ट में किशोर अवस्था जीवन की एक महत्वपूर्ण अवस्था है जिसमें शारिरिक वो मानसिक वृद्धी और विकास होता है इस अवस्था के दोरान कई बदलाव होने लगते हैं भावों और बातों को व्यक्त करने का अंदाज अलग हो जाता है लड़कों के तुलना में लड़कियों में विकास तेजी से होता है लेकिन उनके विकास की दर लड़कों से जल्दी ही समाप्त हो जाती है यानि लड़कों से दो साल पहले ही उनका बढ़ना बंद हो जाता है किशोरवस्था में होने वाले बदलाव शारिरिक और मानसिक स्तर पर होते हैं तो यह एक्सपेक्टिड होता है कि 12-13 साल तक हो जाएंगे किशोरियों में यौन परिपक्वता आने लगती है और उनके प्रजनन तंत्र का विकास होता है उनमें महावरी की शुरुवात हो जाती है जिसकी वजह से शरीर गर्बधारन के लिए तैयार हो जाता है किशोरियों में स्तनों का विकास, त्वचा के रंग में निखार, चेहरे पर मुहासे आना, त्वचा में परिवर्तन और हॉर्मोन परिवर्तन भी होती है किशोर और किशोरियों में मिजाज का बदलना भी देखा जाता है, क्रोध की अधिकता हो सकती है कई किशोरों में शराब का सेवन भी शुरू हो जाता है दूमरपान की आदत पढ़ने लगती है अवसाद, चिंता और भावनात्मक बदलाव भी किशोर अवस्था में देखे जाते हैं किशोर अवस्था जीवन की सबसे समवेधन शील अवस्था होती है इस अवस्था में सही मार्दर्शन आवश्यक है किशोर अवस्था में मनोवेग्यानिक सलहा की जरूरत होती है माबाप के लिए भी जरूरी है कि बच्चे से बात करते रहें हेल्दी डाइट खाना बहुत बहुत जरूरी है जरूरी है कि एक घंटा वयाम किया जाए, किसी भी फार्म में जो भी सूट करता हो, स्विमिंग करें, वॉक के लिए जाएं और थोड़ा गुरुप बना के रखें, आपस में ये लोग बच्चे बात करते हैं तो मन की जो भी उनके भ्रम होते हैं काफी कुछ अपने की जाए, आवश्यक हो तो एक विशेशग्य से सलह अवश्य ले, किशोर अवस्था से ही अच्छी आदितें डाले, जिससे आने वाला जीवन स्वास्त से पूर्ण हो, किरनभार द्वाज, डीडी नियूज और कारे क्रम में अभी समय है एक ब्रेक का, आप देखते रहें लीडी नियूज